काफी दिन पहले जब मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट किया था तब मैंने आपको एक चमन का पेड़ दिखाया था जब कटिंग की थी उस तोरान का और अब देखो ये ऐसा हो गया है मैं इसका अपडेट देने जा रही है अब आपको ये देखिए मैंने कहा था कि ये इतना ज्यादा हरा भरा हो जाएगा कि गंबला नजर भी नहीं आएगा और देखो अब आपको इसमें गंबला नजर भी नहीं आ रहा होगा पूरा हरा भरा हो गया है यह देखिए इसको कि इतना सुन्दर लग रहा है फूल हर्याली अच्छी तरह से हुई गया है और यह देखिए इतना सुन्दर लग रहा है यह सिर्फ हृ र्याली के लिए ही लगाया गया है वैसे तो इस निम्न ऊमन तो फहीं नहीं आया है पर यह हर्याली बहुत अच्छी देता है और जामन बहुत अच्छा होता है सहत के लिए ली चोटा गंडे में है तो जामुन तो पता नहीं आएगे नहीं आएगे लेकिन ओक्सिजन तो देहीर हाए तो अस तरह के पेट भी अिगर हम लगा देता है बीज डाल देता है तो हमारे कह बोधियर हैं तो आप लोग बीज भी फैंका ना करें जब भी आप कहीं बहार जाएं सफर पे तो उन्हें अपने साथ ले जाएं और रास्ते में डालते चले जाएं तो पेड़ उगी जाएंगे और कुछ हरी आली तो आपकी वज़े से भी धर्दी पे बढ़ी जाएगी इसी तरह से हमने यह ऐसी डाल दिया था और देखो हो गया फिर जब हो जाते हैं पोधे तो फिर उन्हें उखाड़ने का मन करता नहीं है यह सब आप भी जानते होंगे तो फ्रेंड्स आपको यह मेरा जामुन का हरा भरा सा पेड कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में जाके बताएं झाल है और प्रिद्स एक चीज और कहना चाती है अगर आपने स्प्मेरे चैनल को अभी तक सबस्क्राइब करें और मेरे वीडियो अगर आपके पसंद आते हैं तो लाइट भी करा कर आन और अपने फ्रेंस ग्रूप में शेयर करना ना भूले और फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक के यार